नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भारतीय मिसाइल बेड़े की तरफ से एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई है और जितनी बड़ी है खबर उतनी ही ज़्यादा खुश करने वाली भी है। लेकिन इसमें दिक्कत ये हो गई है कि थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है, क्योंकि आधे लोग कह रहे हैं कि कुछ होगा, आधे लोग कह रहे हैं कुछ होगा। लेकिन मैं इस वीडियो में आपका सारा कंफ्यूजन दूर कर दूंगा। लेकिन एक बात तय है कि दोनों में से कुछ भी हो जाए, भारत के लिए तो एक बहुत बड़ी जीत होगी, क्योंकि दोनों ही भारत के जबरदस्त हथियार होंगे चीन के खिलाफ। और बहुत से लोग कहते हैं कि जो मिसाइल टेस्ट वाली वीडियो होती है उसमें मैं सोर्स नहीं दिखाता हूं, तो इस वीडियो में मैं आपको प्रॉपर सोर्स भी दिखा दूंगा कि कहां से खबर निकलकर सामने आई है। तो चलिए बिना समय गंवाए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले स्क्रीन पर देखिए, बताया यह जा रहा है कि 23 से लेकर 26 जून 2021 तक बालासोर के पास बे ऑफ बंगाल में notification for no fly zone जारी किया गया है। क्यों बताया ऐसा जा रहा है कि एक्सपेरिमेंटल फ्लाइट व्हीकल लॉन्च यहां पर किया जाएगा और जो 750 किलोमीटर का एरिया है बे ऑफ बंगाल का, वहां पर ही नोटैम जारी किया गया है। ये अपने आप में एक बड़ी बात है, क्योंकि इतने बड़े एरिया में जब नोटैम जारी किया जाता है, इसका मतलब कोई बड़ी और भीषण मिसाइल का टेस्ट किया जाएगा। लेकिन अब सवाल उठता है कि कौन सी मिसाइल का। तो देखिए, कंफ्यूजन है दो मिसाइलों में। कुछ लोग कह रहे हैं कि यहाँ पर निर्भया मिसाइल टेस्ट की जाएगी, लेकिन ज्यादातर लोगों का मानना यह है कि HSTDV को यहाँ पर लॉन्च किया जा सकता है, जो भारत का हाइपरसोनिक व्हीकल है, और इसकी संभावनाएं सबसे ज्यादा है। अगर आप मुझसे पूछे पर्सनली तो मैं भी यही कहूंगा कि भारत का जो हाइपरसोनिक प्रोग्राम है उसे ही यहाँ पर टेस्ट किया जाएगा। कारण मैं आपको बताता हूँ। आपको याद होगा अब से कुछ एक महीना पहले खबर आई थी, मैंने वीडियो बनाकर आपको बताया था कि जो HSTDV है हाइपरसोनिक मिसाइल, उसका लॉन्ग ड्यूरेशन यहाँ पर टेस्ट किया जाएगा। और मैंने आपको कैलकुलेशन करके बताया था कि इस लॉन्ग ड्यूरेशन टेस्ट के दौरान करीबन ये 700 से 750 किलोमीटर के एरिया को कवर करेगी। और जो भारत ने नोटैम जारी किया है वो भी 750 किलोमीटर का ही एक तरीके से एरिया है। और बात करें हम निर्भया मिसाइल की, उसकी रेंज ज़्यादा है, 1000 किलोमीटर के आसपास है, तो इसलिए उसके लिए तो फिर 1000 किलोमीटर के एरिया को यहाँ पर कवर किया जाता नोटैम में। इसलिए संभावना पूरी पूरी है कि हाइपरसोनिक जो व्हीकल है उसे ही यहाँ पर टेस्ट किया जाएगा। और जैसे ही इसका टेस्ट होगा, आप देखिएगा कि पश्चिमी देश और खास करके चीन, इनके पेट में दर्द होना शुरू हो जाएगा। कारण इसका यह है कि भारत का हाइपरसोनिक प्रोग्राम जिस रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, इस रफ्तार से तो चीन का क्रूज मिसाइल प्रोग्राम भी नहीं बढ़ रहा। भारत हाइपरसोनिक प्रोग्राम को इस लेवल पर डेवलप कर रहा है, लगातार इसके टेस्ट कर रहा है। दो टेस्ट इसके ऑलरेडी हो चुके हैं और तीसरा अब किया जाना है। लेकिन चाहे मिसाइल का टेस्ट भारत निर्भया का करे, चाहे हाइपरसोनिक का करे, भारत को दोनों से ही फायदा होने वाला है, क्योंकि निर्भया मिसाइल को बहुत ही कारगर माना जाता है लद्दाख जैसे क्षेत्रों में, क्योंकि पहाड़ों के बीच से निकलकर दुश्मनों पर जिस ग्रेविटी के साथ ये हमला करती है ना, वो अनबिलीवेबल है। हाइपरसोनिक की बात करें तो ये जल्दी बन जाए तो इसमें भी और ज़्यादा फायदा है, क्योंकि इसे रोक पाना लगभग असंभव है। दुनिया में आज के पास कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है जो हाइपरसोनिक मिसाइल को रोक सके। तो भारत के दोनों हाथों में लड्डू है और सर कढ़ाई में है। कुछ भी हो जाए भारत का तो फायदा ही फायदा है। हालांकि आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.